नमस्कार, रुचिरा भाग तीन के अंतर्गत इसके बारहवें पाठ का पहला बहुविकल्पीय प्रश्न है, स्वेद बिंदवः। इसका क्या अर्थ है? इसके लिए चार विकल्प दिए गए हैं। पानी की बूंदें, पसीने की बूंदें, रक्त की बूंदें या बारिश की बूंदें। स्वेद का अर्थ होता है पसीना, तो स्वेद बिंदवः अर्थात पसीने की बूंदें। इस प्रकार दूसरा विकल्प इसका सही उत्तर माना जाएगा। दूसरे प्रश्न में पूछा गया है, बालाः कुत्र गच्छन्ति? बच्चे कहाँ जा रहे हैं? वन में, घर में, नदी के किनारे या खेत में? हमने पाठ में पढ़ा है कि गर्मी से व्याकुल होकर बच्चे नदी किनारे जा रहे हैं, तो यहाँ पर तीसरा विकल्प नदीतीरम, ये इसका सही उत्तर माना जाएगा। तीसरा प्रश्न, निदाघ आतपे शुष्कतां का याति? भीषण गर्मी में क्या सूख गई है? नेत्र, तालु, दोनों हाथ या शरीर? पाठ में बच्चे बातें कर रहे हैं कि भीषण गर्मी में उनकी तालु सूख गई है, अर्थात दूसरा विकल्प इसका सही उत्तर माना जाएगा। अगले प्रश्न में बालाः किम क्रीडन्ति? बच्चे क्या खरीदते हैं? द्राक्षाफलानि, अंगूर, सेवफलम, सेब, कदलीफलानि, केले या वस्त्राणि अर्थात कपड़े। दिए गए पाठ के अनुसार बच्चे केले खरीद कर गाय को खिलाते हैं, तो यहाँ पर तीसरा विकल्प कदली फलानी, ये इसका सही उत्तर माना जाएगा। अगले प्रश्न में अवरुद्ध शब्द का समानार्थी शब्द पूछते हुए इसके लिए चार विकल्प दिए गए हैं। बाधित, निष्क्रामति, क्रुद्ध या गच्छति। ध्यान दें, अवरुद्ध का अर्थ है रुका हुआ और दिए गए विकल्पों में बाधित इसका अर्थ भी है रुका हुआ, तो यहाँ पर पहला विकल्प इसका समानार्थी शब्द होगा और यही इसका सही उत्तर माना जाएगा। आगे बढ़ते हैं, प्रचंडोष्मणा, इसका संधि विच्छेद क्या होगा? नीचे दिए गए चार विकल्पों में प्रचंडो जमा ओष्मणा, प्रचंड जमा ओष्मणा, प्रचंडो जमा उष्मणा या प्रचंड जमा ऊष्मणा। प्रचंडोष्मणा, इसका उचित संधि विच्छेद होगा प्रचंड जमा ऊष्मणा, अर्थात चौथा विकल्प इसका सही उत्तर माना जाएगा।
अगले प्रश्न में एक वाक्य दिया गया है, वैभवः बहिरागतः, अर्थात वैभव बाहर आता है। यहाँ वैभव को रेखांकित यानी कि अंडरलाइन किया गया है। इसके आधार पर हमें प्रश्न निर्माण करना है। ध्यान दें, वैभव एक पुल्लिंग शब्द है जो कि एक वचन है। इसके आधार पर प्रश्न का निर्माण होगा, कौन बाहर आता है? और दिए गए विकल्पों में का, क, केन और के, इनमें से जो दूसरा विकल्प क है, ये भी पुल्लिंग और एक वचन का रूप है। इसे वैभव के स्थान पर रखने पर प्रश्न बनेगा क बहिरागतः, अर्थात कौन बाहर आता है। इस प्रकार दूसरा विकल्प इसका सही उत्तर माना जाएगा। अगले प्रश्न में चर्मणा शब्द का अर्थ पूछते हुए चार विकल्प दिए गए हैं। चारपाई से, चार दिशाओं से, चमड़े से या चमकने से। ध्यान दें, चर्मणा का अर्थ है चमड़े से, अर्थात तीसरा विकल्प इसका सही उत्तर माना जाएगा। इसके बाद तत् जमावनम, इसकी संधि पूछते हुए इसके लिए चार विकल्प हैं, तत्वनम, तद्वनम, त्वनम या तवनम। तत् जमावनम, इसकी उचित संधि होगी तद्वनम, अर्थात दूसरा विकल्प इसका सही उत्तर माना जाएगा। इसके बाद के प्रश्न में पूछा गया है, पर्यावरणस्य में किस विभक्ति का प्रयोग है, और इसके लिए चार विकल्प दिए गए हैं, प्रथमा, तृतीया, पंचमी या षष्ठी। पर्यावरणस्य इसका अर्थ है पर्यावरण का। ध्यान दें, का, के, की ये संबंधवाचक शब्द हैं और संबंधवाचक शब्दों के लिए षष्ठी विभक्ति का प्रयोग किया जाता है। इस प्रकार चौथा विकल्प इसका सही उत्तर माना जाएगा।